नमस्कार मित्रों, आज का ये वीडियो बड़े ही एक महत्वपूर्ण प्रोसेस के बारे में है कि हम किस तरह से जितना भी वेदों का ज्ञान है उसे अपने माइंड में डाउनलोड कर सकते हैं, इस यूनिवर्स से डाउनलोड कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप अगर जितने भी रिलीजियस बुक्स वगैरह की बात करें तो हर धर्म में बहुत सारी बुक्स हैं। जैसे मैं केवल हमारे हिंदू सनातन धर्म की बुक्स की बात करूं तो इसमें वेद हैं, उपनिषद है, कांड है और कई सारी चौपाइयाँ हैं, रामचरितमानस हैं और बहुत सारे यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं ग्रंथ वगैरह। और अगर इनमें जो नॉलेज लिखा गया है Sanskrit लैंग्वेज में, कईयों में कईयों में अन्य दूसरी भाषाओं में लिखा गया है, तो अगर हम इस पूरे को पढ़ने बैठें तो मेरे ख्याल से पूरा एक जीवन भी कम पड़ेगा। एक तो पढ़ना, फिर उसको समझना और उसको अपने जीवन में फिर उतारना, ये तीनों स्टेप्स को अगर हम अच्छे से करें तो पूरा लाइफ जो है हमारा अस्सी नब्बे साल का, सौ साल का जो भी हमें प्रकृति के द्वारा मिला है, तो ये भी कम पड़ेगा। तो फिर क्या किया जाए? क्या कोई दूसरा रास्ता हो सकता है? क्या कोई, क्योंकि हमें भाई अगर इस जीवन में आए हैं तो हम सभी लोग चाहते हैं कि, और हर व्यक्ति का एक दायित्व बनता है, हर व्यक्ति का एक कर्तव्य बनता है कि वो मोक्ष का अनुभव इस जीवन के अंदर, इस जीव जीवात्मा का जब तक इस शरीर में है तो इस जीवात्मा के माध्यम से एक निर्वाण और मोक्ष की प्राप्ति का आनंद लेवे। तो क्या तरीका है? क्या दूसरा मार्ग भी है? देखो, एक तो तरीका है कि भाई हम इनको पढ़ के ही निर्वाण की प्राप्ति करें, पूरा ज्ञानी बने, बुद्ध पुरुष बने। और एक है कि हम इनको बिना पढ़े कैसे हम बुद्ध पुरुष ज्ञानी व्यक्ति बन सकते हैं ताकि हम इस जन्म में निर्वाण की प्राप्ति कर सकें। मित्रों, इस बात को बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से समझना, बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्धांत है हमारा जीवन से जुड़ा हुआ, क्योंकि मैं जब आपको ये बात बोलूँगा तो हो सकता है आपको अनकन्विंसिबल लगे, आप कन्विंस नहीं कर पाएँ, लेकिन आप इस वीडियो को आखिरी तक देखना, आप अच्छे से समझ जाओगे कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। आप ये जितने भी वेदों का ज्ञान है, जितने भी ये धार्मिक किताबें हैं, इनका जो ज्ञान है वो डाउनलोड कर सकते हैं आपके इस आसपास के यूनिवर्स से और आप अपने अंदर के यूनिवर्स से।
कैसे होता होगा ये प्रोसेस? आपको मेडिटेट करना होता है। अच्छा, meditation से क्या ये सारा ज्ञान आप अपने अंदर आत्मसात कर लोगे? जी हाँ। देखिए, इन सभी को पढ़ने का जो अंतिम से अंतिम लक्ष्य है हमारे जीवन का, वो क्या है? मन के अंदर शांति, मन के अंदर आनंद की एक सर्वोच्च अवस्था को प्राप्त करना। हाँ, किसी व्यक्ति का अगर यह है कि वो अपनी दुकानदारी चलाना चाहता है तो हो सकता है उसे बहुत सारे Sanskrit के श्लोक याद करने पड़ेंगे और उनमें बोलने की एक जो पारगम्यता होती है, एक जो फ्लो होता है विशेष प्रकार का, जो बहुत सारे दर्शकों को आकर्षित कर सके, वैसे उसे डेवलप करना पड़ेगा अगर वो अपना कोई इकोनॉमी उससे रन करना चाहता है तो। लेकिन अगर उसका लक्ष्य एक आनंद की सर्वोच्च अवस्था को प्राप्त करना है तो ये काम बड़ा आसानी से हो सकता है। जब भी हम ध्यान में बैठते हैं, ध्यान की एक अवस्था में जाते हैं, तो स्वतः ही हमें वो आनंद की अवस्था प्राप्त हो जाती है। एक तो है देखो कि इन सारी जानकारियों को लेते हुए, इनको समझते हुए, जीवन में आत्मसात करते हुए एक आनंद की अवस्था में पहुंचना, और एक है आनंद की अवस्था में सीधे पहुंच जाना, तो ये सारे स्टेप्स क्या हो जाएंगे, हमारे सबकॉन्शियस माइंड के द्वारा अपने आप कवर हो जाएंगे और हमारे सबकॉन्शियस माइंड में ये जो सब स्टेप्स का जो knowledge है वो अपने आप आ जाएगा। अब आपको ये बात बड़ी इनकन्विंसिंग लगेगी, आप जैसे मेरे से पूछोगे ठीक है सर, आप इतना meditation किया, आपने इतने ध्यान की गहराइयों को जित जैसा आप अपने वीडियोस में बताते हैं आपने महसूस किया है, तो आप बताओ गीता के क्या सारे श्लोक आपको याद हैं? आपने बिना गीता पढ़े क्या आप गीता के सारे श्लोक बोल सकते हैं क्या? देखिए मित्रों, यहाँ पे आपने जिस भाषा का ट्रेनिंग लिया है, बहुत कॉम्प्लेक्स टॉपिक है ये, इसको अच्छे से समझने के लिए ध्यान से मेरी एक एक बात को समझना। आपने जिस भाषा का ट्रेनिंग लिया है, जैसे मैं हिंदी भाषी क्षेत्र से बिलोंग करता हूँ, मेरी मदर टंग जो लोकल राजस्थानी भाषा रही है, मेरा परिवार में बाकियों के साथ बात करने में जो भाषा विकसित हुई अभी तक इस समय में, थोड़ा बहुत अंग्रेजी के माध्यम से पढ़ाई की, तो अंग्रेजी और हिंदी और जो यहाँ की राजस्थानी भाषा है, उन भाषाओं पे मेरी पकड़ धीरे धीरे विकसित हुई, मजबूत हुई। तो जब भी मैं ध्यान में बैठा, ध्यान के माध्यम से ये संपूर्ण जो ज्ञान की प्राप्ति अगर हुई, मान लो किसी प्रकार की, जो मैंने ये भी पाया कि वो वेदों में लिखी हुई है। जब भी मैं किसी वेद को पढ़ा, जब भी किसी मैंने धार्मिक किताब को पढ़ा, तो मुझे ये पता चला कि जो मैं ऑलरेडी अपना अनुभव ले चुका हूँ वो वहाँ पे वेद पे लिखा हुआ है।
तो वहाँ पे लिखा हुआ जो है वो किसी दूसरी भाषा में हो सकता है, वो किसी व्यक्ति ने लिखा होगा तो उसकी जिस भाषा में आ, अच्छी काबिलियत थी, जो उसकी परफेक्ट भाषा थी, उसी में उसने लिखा। परंतु मेरे द्वारा, मेरे अंदर जो ज्ञान का उद्गम हुआ है वो जिस भाषा में मैं बहुत अच्छा हूँ उसी भाषा में मैं उसे एक्सप्रेस कर पाऊँगा। और हो सकता है अगर मेरा भाषाई ज्ञान अच्छा नहीं है तो मेरे अंदर जो ज्ञान मैंने डाउनलोड किया है उसको एक्सप्रेस भी भली प्रकार से कर पाऊँ, ये आवश्यक नहीं है। जैसे उसका एक उदाहरण है, जो विवेकानंद के गुरु थे रामकृष्ण परमहंस, उनका भाषाई ज्ञान विवेकानंद जितना अच्छा नहीं था। विवेकानंद बहुत अच्छे पढ़े लिखे थे, अंग्रेजी भी बहुत अच्छी थी उनकी, बाद में उन्होंने Sanskrit व्याकरण और का भी अध्ययन बहुत अच्छा किया। तो उन्होंने दुनिया को जो भी भाषाई ज्ञान के माध्यम से जो उनके अपने आंतरिक अनुभव थे वो दिए। परंतु रामकृष्ण परमहंस के पास भाषाई ज्ञान इतना नहीं था क्योंकि वो पढ़े लिखे नहीं थे, परंतु उनका आंतरिक जो अनुभव था, उन्होंने अपने अंदर जो है वो सारे वेदों को डाउनलोड कर रखा था। उनको सब कुछ अपने अंदर के जितने भी वेदों में जो बातें लिखी गई होगी वो सारी उनको अपने आप से पता थी और उनको वो दुनिया को दे सके इसके लिए वो माध्यम चाहते थे। वो चाहते थे कि एक पढ़ा लिखा नवयुवक उनके इस ज्ञान को ले पाए ताकि वो दुनिया को बता पाए। और विवेकानंद को मिले, विवेकानंद ने रामकृष्ण परमहंस के जो अंदर का अनुभव था वो अपने अंदर इंस्टॉल किया, फिर इंस्टॉल करके उसको एक्सप्रेस करने की उन्होंने लर्निंग भी सीखी, बाद में उन्होंने पूरी दुनिया को दिया। तो आप यहाँ पे समझ सकते हो ये प्रोसेस कैसे काम करता है कि आप जब गहरे ध्यान की अवस्थाओं में जाते हो, आप समाधि की अवस्था में जाते हो, तो एक जो अंतिम छोर की अवस्था प्राप्त होती है, एक आनंद शांति की अवस्था प्राप्त होती है। उस अवस्था के संपूर्ण जितने भी पहले वाले स्टेप्स होते हैं, जो बहुत सारा वेद, वेदों के ज्ञान या फिर बहुत ज़्यादा अपन कर्मकांडी जो किताबें हैं उनसे पढ़ने से मान लो आ सकता था, वो हम बहुत ही शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम में, बहुत ही कम समय में सबकॉन्शियस माइंड में एक्वायर कर लेते हैं। अब उसका अगर आप प्रूफ करने बैठें तो यहाँ पे आप कंफ्यूज हो सकते हैं कि भाई क्या प्रूफ है, डाउनलोड हुए नहीं हुए, आपके मुंह से तड़ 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 एकदम रामचरितमानस की चौपाइयाँ क्यों नहीं निकल रही, आप तो कह रहे थे कि ध्यान के माध्यम से आप डाउनलोड कर लोगे। हाँ, रामचरितमानस की कोई जो चौपाई है जिसमें बहुत गहरा आध्यात्मिक ज्ञान छिपा हुआ है, वो ज्ञान आप अपनी भाषा में, जिस भाषा में आप कंफर्टेबल हैं उस भाषा में आप दे पाएंगे। अगर आप किसी बंगाली में सफिशिएंट बंगाली बहुत अच्छी आपको आती है तो आप रामचरित रामचरितमानस की वो जो चौपाई है वो बंगाली में एक्सप्रेस कर पाएंगे। तो आपकी जिस भाषा का ज्ञान आपको बहुत अच्छा है, आपकी अंग्रेजी भाषा अगर बहुत अच्छी है तो आप अंग्रेजी भाषा में रामचरितमानस की उस पर्टिकुलर चौपाई की बात को अच्छे से रख पाएंगे लोगों के बीच में।
तो ज्ञान अगर आपको आत्मचिंतन, आनंद की प्राप्ति के लिए, मन की शांति के लिए प्राप्त करना है, वो तो साधना के माध्यम से प्राप्त हो जाएगा। हाँ, अगर आप चाहते हो कि आप तड़ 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 <laughs> यानी कि बहुत लोगों को अपने अंदर के उस अनुभव को एक्सप्रेस कर पाएँ, तो हो सकता है कि आपको भाषाई ज्ञान दूसरा भी लेना पड़ सकता है। अगर मान लो Sanskrit के श्लोकों के माध्यम से आप बहुत सारे लोगों को ज्ञान देना चाहते हैं, जो कि एक बहुत अच्छा ट्रेंड है, बहुत सारे, और हमें करना भी चाहिए क्योंकि Sanskrit में बहुत गहरी गहरी बातें लिखी हुई है। तो अगर हम मान लो उस तरह का दूसरे लोगों के साथ ज्ञान शेयर करना चाहते हैं तो हमें Sanskrit पढ़नी चाहिए, Sanskrit की व्याकरण पढ़नी चाहिए। लेकिन अगर हम इस माध्यम में भी सहज है, जैसे मैं जिस भाषा का उपयोग कर रहा हूँ, मैं अगर उसमें सहज हूँ, आप भी अगर इसमें सहज हो जिस भाषा का आप उपयोग करते हैं, तो हमें कोई रिक्वायरमेंट नहीं है ऐसा कुछ करने की। तो बहुत कॉम्प्लेक्स टॉपिक है ये। उम्मीद करता हूँ मैंने हर पहलू को इसमें इंक्लूड करते हुए जितने भी तरह के प्रश्न आपके माइंड में उठ सकते हैं उनका जवाब दिया होगा। और फिर भी कोई प्रश्न हो आपके माइंड में, आपके जहन में, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए। बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, और अगर हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।